हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम एंडोस्पर्म टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। आज हम समझेंगे कि एंडोस्पर्म क्या होता है, एंडोस्पर्म के क्या फंक्शन है, एंडोस्पर्म से रिलेटेड बहुत सारी बातों को, बहुत सारे फैक्ट को आज हम समझने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स शुरुआत करते हैं। एंडोस्पर्म को हम हिंदी में भ्रूणपोष कहते हैं। नाम से स्पष्ट है कि भ्रूणपोष वह ऊतक है जो भ्रूण का पोषण करता है, भ्रूण को पोषण प्रदान करता है। Endosperm is a tissue which provides nutrition to the developing embryo. जो डेवलपिंग एम्ब्रायो को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, that type of tissue is called endosperm. It is triploid in most species in flowering plants. It surrounds embryo and provides starch, fats, protein and vitamin also. Most species में ये ट्रिप्लॉइड होता है। इसकी जो प्लॉइडी है वो ट्रिप्लॉइड है, ये थ्री एन है। ये जो मोस्ट एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स होते हैं उसमें एंडोस्पर्म की प्लॉइडी क्या है, थ्री एन है, ये ट्रिप्लॉइड है। ये एम्ब्रायो को सराउंड करता है, एम्ब्रायो को प्रोवाइड करता है starch, fats, protein and vitamin etcetera. Types of endosperm formation. Endosperm के फॉर्मेशन के कितने टाइप हैं? तो there are mainly three types of endosperm formation. First is nuclear type, second cellular type, third helobial type. शुरुआत करते हैं NUCLEAR TYPE से। तो फर्स्ट NUCLEAR TYPE, इसके जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक हैं वो क्या है? In nuclear type the first division and successive divisions are without wall formation. ये जो nuclear type, free nuclear type endosperm development भी इसको कहते हैं कि इसमें क्या होता है कि जो एंडोस्पर्म का जो पहला डिवीजन है और जो सक्सेसिव लगातार जो विभाजन होता रहता है वो विदाउट वॉल फॉर्मेशन, उसमें वॉल फॉर्मेशन नहीं होता है, वो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता रहता है। इसमें न्यूक्लियाई या तो फ्री रहते हैं, अगर वॉल फॉर्मेशन होता भी है तो वेरी लेटर स्टेज में होता है। इस अर्थात इसमें जो इनिशियली क्या होता है कि जो कैरियोकाइनेसिस का प्रोसेस है वो तो होता है, लेकिन साइटोकाइनेसिस नहीं होता है, और अगर होता भी है तो वेरी लेटर स्टेज में होता है।
और जब साइटोकाइनेसिस की प्रक्रिया की शुरुआत होती है, जब वाल फॉर्मेशन होता है, तो क्या होता है कि wall formation periphery to central होता है, मतलब बाहर से भीतर की तरफ वाल फॉर्मेशन होता है। इसको हम सेंट्रीपिटल वाल फॉर्मेशन भी कहते हैं। और क्या होता है कि जब इसमें एक उल्लेखनीय बात है कि इसमें जो एंडोस्पर्म का जो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है, इसमें जो न्यूक्लियाई होते हैं ये मोस्टली क्या होता है कि जो माइक्रोपाइलर और चैलेजल एंड है वहाँ पर एक्यूमुलेट करता है, वहाँ एग्रीगेटेड होता है, जबकि साइड्स में इसके बहुत थिन लेयर्स होते हैं। ये बहुत, अ, घने रूप में वहाँ एक्यूमुलेशन उसका नहीं होता है न्यूक्लियाई का। और न्यूक्लियाई को जो पुश कर दिया जाता है पेरीफेरी की तरफ, परिणाम स्वरूप क्या होता है कि एक सेंट्रल वैक्यूल का फॉर्मेशन होता है। और एक बात ध्यान देने योग्य है कि जो चैलेजल एंड की तरफ जो न्यूक्लियाई होते हैं उसके साइज, उसका जो साइज होता है वो कंपैरेटिवली जो माइक्रोपाइलर रीजन की तरफ है उससे बड़ा होता है। तो इसको देखें students, in nuclear type the first division and successive divisions are without wall formation. Next, nuclei may remain free or in later stage there exists wall formation and separation. Third है karyokinesis occurs only in earlier stage. Fourth, cytokinesis occurs in very later stage. Next, wall formation begins from periphery to central part. Next, as divisions progress, nuclei are being pushed towards the periphery and a central vacuole is formed. Next, nuclei are particularly aggregated at micropylar and chalazal ends of embryo sac and forms a thin layer at sides. Okay students, आगे बढ़ते हैं। Generally, nuclei in chalazal part become larger than the nuclei in micropylar end. इसकी चर्चा की जा चुकी है कि जनरली क्या होता है कि जो चैलेजल जोन की तरफ, चैलेजल पार्ट की तरफ जो न्यूक्लियाई है उसका जो साइज है वो कंपैरेटिवली माइक्रोपाइलर जोन की तरफ जो न्यूक्लियाई है उससे बड़ा होता है। आइए फिगर के माध्यम से इन सारी बातों को, अ, समझते हैं।
ये एम्ब्रायोसेक देख पा रहे हैं, एक एम्ब्रायोसेक है, ये माइक्रोपाइलर इंड है, माइक्रोपाइलर जोन है और ये चेलेजल जोन है। ये देख पा रहे हैं कि पेन है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस है, जो कि जो मोस्ट स्पेसीज में क्या होता है एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स में ट्रिप्लॉइड होता है, थ्री एन है। ये देख पा रहे हैं कि ओ स्पोर है, ओ स्पोर जो क्या है, जाइगोट का एक रेस्टिंग फेज है। जाइगोट को जब तक सफिशिएंट एंडोस्पर्मिक मटेरियल प्राप्त नहीं होता है तब तक ये फर्दर डेवलपमेंट नहीं करता, फर्दर डिवीजन नहीं करता है। और उस अवस्था में जो रेस्टिंग फेज का जो पीरियड है उस पीरियड में उसको एक नाम दिया जाता है जिसको कि हम ओ स्पोर कहते हैं। चलिए मान लेते हैं कि जो सफिशिएंट एंडोस्पर्मिक मटेरियल है अब इसको प्राप्त है, अब ये ओ स्पोर फर्दर डिवीजन करने के लिए तैयार है और ये फर्दर डिवीजन करता है। तो फर्दर डिवीजन करके ये टू सेल्ड स्टेज में आता है। जो, जो लार्ज एरिया जो ऑक्यूपाइंग जो पार्ट है उसको हम कहते हैं बेसल सेल, और जो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ होता है और जो चेलेजल एंड की तरफ होता है और स्मॉल एरिया जो ऑक्यूपाइंग सेल पार्ट है उसको हम कहते हैं apical cell, terminal cell, embryonal cell. तो ये, अ, दो पार्ट देख पा रहे हैं। तो जो बेसल पार्ट है वो सस्पेंसर बनाता है और जो, अ, अपर पार्ट जो देख रहे हैं, जो एपिकल पार्ट है, टर्मिनल पार्ट है, उससे एम्ब्रायो डेवलप होता है। तो ये टू सेल स्टेज है। यहाँ देख पा रहे हैं कि एंडोस्पर्म का डिवीजन हुआ, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो रहा है, दो बन गया, देख पा रहे हैं। अब इसमें यहाँ दो बातें होंगी कि टू सेल स्टेज तो कॉमन है मोनोकोट में भी और डाइकोट में भी। अगर डाइकोट है तो ये फोर सेल एम्ब्रायो बनाएगा, मतलब जो एपिकल सेल है उसका फर्दर डिवीजन होगा और बेसल सेल का भी फर्दर डिवीजन होगा। देख पा रहे हैं फोर सेल स्टेज में आ गया। यहाँ पर जो है ये ट्रांसवर्स डिवीजन है, ये वर्टिकल डिवीजन है। बेसल सेल जो है उसमें ट्रांसवर्स होता है और एपिकल सेल में वर्टिकल होता है। इससे सस्पेंसर बनता है और उससे एम्ब्रायो डेवलप होता है। बेसल सेल से सस्पेंसर और एपिकल सेल से एम्ब्रायो। यहाँ देख पा रहे हैं कि ये जो न्यूक्लियर जो है NUCLEAR TYPE DIVISION ENDOSPERM का हो रहा है, देख रहे हैं एक दो तीन चार बना। अब डाइकोट में इस तरह की बात होगी तो मोनोकोट में क्या होगा कि जो बेसल सेल है वो फर्दर डिवीजन नहीं करता है, ये खुद ये ऑलरेडी सस्पेंसर का काम करता है और इसमें ये जो एपिकल सेल है उसमें सिर्फ डिवीजन हुआ। तो ये three celled pre embryo stage कहलाता है मोनोकोट में। यहाँ तो एम्ब्रायो के टू सेल्ड स्टेज जो दोनों में कॉमन है, मोनोकोट और डाइकोट में। तो यहाँ देख रहे हैं कि एंडोस्पर्म का ये जो है, यहाँ देख पा रहे हैं कि ये पेन का डिवीजन हुआ, यहाँ एंडोस्पर्म फ्री न्यूक्लियर डिवीजन, फिर इसका यहाँ देख रहे हैं, फिर इससे यहाँ देख रहे हैं। अब इससे आगे बढ़ते हैं तो ये देखिए ये एम्ब्रायोसेक है, ये micropylar zone, M Z stands for micropylar zone, whereas C Z means chalazal zone.
इसमें देख पा रहे हैं कि ये जो है ये फ्री न्यूक्लियाई है और अब हम एम्ब्रायो को, अ, ई से डिनोट करते हैं समझने के लिए। तो जो न्यूक्लियाई है उसको पेरीफेरी की तरफ पुश कर दिया गया है, परिणाम स्वरूप यहाँ एक सेंट्रल वैक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा है। देख रहे हैं स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं कि अब वेरी लेटर स्टेज में ये जो वाल फॉर्मेशन हो रहा है, मतलब जो साइटोकाइनेसिस है वो प्रोसेस, अ, वो प्रोसेस कंप्लीट हो रहा है और जिसके कारण यहाँ वाल फॉर्मेशन हो रहा है। किधर से किधर हो रहा है? पेरीफेरी टू सेंट्रल हो रहा है। और, अ, ये जो माइक्रोपाइलर जोन, ये चैलेजल जोन, तो ये वाल फॉर्मेशन होगा लेकिन वेरी लेटर स्टेज में होगा, अगर होगा भी तो। तो ये है, अ, NUCLEAR TYPE ENDOSPERM डिवीजन। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं जो कि बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, कोकोनट। कोकोनट के बारे में हम लोग सभी जानते हैं कि उसके बहुत ही न्यूट्रिटिव होता है, बहुत ही, अ, उसका जो वर्सेटाइल यूज है उसको समझते हैं। ये कोकोनट पता है कि कोकोनट, अ, जो, जो भी फ्रूट है उसमें जो पेरिकार्प के तीन लेयर होते हैं, एक्सोकार्प, मेजोकार्प, इंडोकार्प। तो ये देख पा रहे हैं जो सबसे बाहर का जो लेयर है वो एक्सोकार्प, उसके बाद जो ये बीच वाला जो देख पा रहे हैं ये मेजोकार्प, ये जो, जो हार्ड पार्ट जो होता है नारियल का वो क्या है, इन-, अ, इंडोकार्प। और ये जो है ये जो एक कवरिंग्स है, जो एंडोस्पर्म का जो एक कवरिंग्स होता है इसको हम टेस्टा कहते हैं। और ये देख पा रहे हैं कि ये एम्ब्रायो है और इसमें ये जो है ये कर्नल है और ये है वाटर। तो वाटर जो कोकोनट वाटर जिसको हम कहते हैं वो भी एंडोस्पर्म है, और ये जो कर्नल है जिसको हम कोकोनट मीट कहते हैं वो भी एंडोस्पर्म है। तो कोकोनट मीट जिसको ये सॉलिड एंडोस्पर्म है, जबकि कोकोनट वाटर लिक्विड एंडोस्पर्म है। ये कोकोनट वाटर आइसोटोनिक होता है ह्यूमन फ्लूइड से। आइसोटोनिक का मतलब होता है कि जो ह्यूमन बॉडी का जो फ्लूइड है उसके कंसंट्रेशन और ये जो कोकोनट वाटर होता है इसका कंसंट्रेशन, अ, लगभग समान होता है, और इसलिए ये ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ही न्यूट्रिटिव होता है। तो ये देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया कि ये जो है ये कोकोनट का ये एम्ब्रायो, ये टेस्टा, ये एंडोकार्प, ये मेजोकार्प, ये कोकोनट वाटर जो कि ऑलरेडी एक एंडोस्पर्म है लेकिन ये लिक्विड एंडोस्पर्म है।
और जिस कर्नल जिसको कि हम लोग जो सॉलिड पार्ट होता है, जो उजला वाला पार्ट होता है नारियल का जो हम लोग खाते हैं, वो क्या है, सॉलिड ENDOSPERM है। इसी को यहाँ देखें स्टूडेंट्स, ये कोकोनट है, ये जो ग्रीन वाला पोर्शन देख पा रहे हैं ये क्या है, एक्सोकार्प है। और ये जो फाइब्रस हस्क है, जो ये जो रेशेदार वाला जो पार्ट होता है नारियल में, उसको क्या कहते हैं, मेसोकार्प। और ये देख पा रहे हैं कि ये क्या है, उजला वाला जो पार्ट है ENDOSPERM, सॉलिड ENDOSPERM जिसको हम लोग खाते हैं, जिसको कोकोनट मीट भी कहते हैं। और यहाँ देख पा रहे हैं ये क्या है, कॉटिलेडॉन है। कॉटिलेडॉन क्या करता है कि एब्जॉर्ब्स ENDOSPERM, यहाँ जो लिक्विड ENDOSPERM था, जो कोकोनट वाटर था, उसको ये एब्जॉर्ब करता है। अब ये कॉटिलेडॉन, ये पता है कि कॉटिलेडॉन का जो ये अपर पार्ट है ये क्या कहलाता है, एपिकोटाइल, जबकि जो इसके बिलो है इसको क्या कहते हैं हम, हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल से सूट डेवलप करता है और हाइपोकोटाइल से रूट डेवलप करता है। देख पा रहे हैं, तो ये क्या है, कॉटिलेडॉन, और ये सूट, और ये क्या है, रूट। क्लियर स्टूडेंट्स? अब यहाँ देखें जरा, ये कोकोनट का जो हार्ड पोर्शन है उसको हम क्या कहते हैं, ये, ये एंडोकार्प है। ये जो बहुत कड़ा वाला पोर्शन होता है इसको हम लोग क्रैक करके भीतर का जो है कोकोनट मीट का प्रयोग करते हैं, तो ये एंडोकार्प है। इसमें देख पा रहे हैं कि ये थ्री होल्स, थ्री पोर्स हैं। ये जो the three holes are the result of three carpels in coconut flower. ये जो कोकोनट फ्लावर है इसमें तीन कार्पेल के होने के कारण ये क्या है, ये इस प्रेजेंटेशन है थ्री पोर्स के रूप में, और जिसमें से कि जो दो पोर्स हैं ये प्लग्ड होते हैं, और ये जो सिर्फ एक पोर जो है ये फंक्शनल पोर होता है। The new coconut shoot will emerge from the functional pore, और जो ये नया सूट है, जो सूट इस होकर के इमर्ज करता है, इससे बाहर निकलता है, तो ये फंक्शनल पोर है। और जबकि नारियल में होते हैं तीन पोर, लेकिन दो क्या है, प्लग्ड पोर है, जबकि एक फंक्शनल पोर है जिससे कि सूट बाहर निकलता है। तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको जो ये nuclear type development of endosperm है ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इस वीडियो में बस, अ, इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाय।